Good evening all of you. चलिए आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं डीपीपी नंबर टू का सॉल्यूशन। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग प्रत्येक चैप्टर वाइज में हम लोग क्या करते हैं, कोई भी टॉपिक को ख़त्म करते हैं तो उससे रिलेटेड जितने भी टाइप का क्वेश्चंस बनाया जा सकता है वो सारे क्वेश्चंस को यहाँ पे लाया जाता है और उसका एक एक करके सॉल्यूशन भी दिया जाता है। ऐसा करके आपको इसलिए करवाया जा रहा है क्योंकि आप सभी को पता है कि सिर्फ आपको बोर्ड एग्ज़ाम पे ही डिपेंडेंट नहीं रहना है। जैसे कि आप चाहे CBSE में हो, चाहे आप JAC BORD में हो। जैसे कि हम यहाँ पे बात करना चाहते हैं JAC BORD का, ठीक है। अगर आप ट्वेल्थ पास आउट कर भी जाते हैं तो उससे फिर कोई फ़ायदा होने वाला है नहीं जब तक कि आप एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई नहीं करेंगे। जैसे कि CUET एग्ज़ाम हो गया, उसके बाद या तो फिर आपका जेई एग्ज़ाम हो गया, या तो फिर आपका क्या हो गया, NEET एग्ज़ाम। अगर आप इन सभी एग्ज़ाम को अगर क्वालिफाई नहीं करते हैं तो कुल मिलाकर के समझ जाइए कि आपका कोई फ़ायदा होने वाला है नहीं इंटरमीडिएट करने के बाद, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे जैसे ट्वेल्थ पास आउट करेंगे, क्या चीज़ पास आउट करेंगे, ट्वेल्थ क्लास, उसके बाद आपको हायर स्टडीज़ तो करना ही पड़ेगा। और आप सभी को पता है कि अब हायर स्टडीज़ को प्राप्त करने के लिए, मतलब जैसे आप ग्रेजुएशन करने जाएंगे, यूजी करने जाएंगे, तो ये यूजी करने के लिए आपको कंपलसरी कर दिया गया है CUET एग्ज़ाम। मतलब वैसे छात्र छात्राएं जो CUET एग्ज़ाम को क्वालिफाई करेंगे वही स्टूडेंट को क्या होगा, कॉलेज यूनिवर्सिटी में वहाँ पे एडमिशन हो पाएगा। तो जब आप यहाँ पे CUET एग्ज़ाम को क्वालिफाई करेंगे ही नहीं, तब आप आगे की पढ़ाई मतलब प्रोसीड करेंगे कैसे, तो ये तो संभव नहीं है। और रहा बात कि अगर यदि आप हम लोग CUET देना कंपलसरी ही है तो क्यों ना इसको थोड़ा हैवी तरीका से हम लोग इसको अच्छे तरीका से अच्छे लेवल में हम लोग इसका प्रिपरेशन कर लें। इससे हम लोग को एक फ़ायदा ये होगा कि CUET के अंतर्गत हम लोग को बहुत सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटी आते हैं, तो अगर हमारा रैंक बहुत ही बेहतरीन देखने को मिलेगा तो हम इंडिया का टॉप, मतलब जो भी हम लोग को बेस्ट जो कॉलेज होता है, यूनिवर्सिटी होता है, वहाँ से हम लोग अपना हायर स्टडीज़ को प्राप्त कर सकेंगे। क्लियर है? तो हम लोग जब CUET एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर ही रहे हैं तो क्यों ना उसको भी एक बेहतरीन तरीका से हम लोग तैयारी करें। तो इसलिए जब हम लोग को सारा कुछ करना ही है तो हम स्टार्टिंग से ही आप सभी को उसी लेवल का प्रिपरेशन करवा रहे हैं, ताकि आने वाला फ्यूचर में आप सभी को कहीं भी किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप सभी को बोर्ड एग्जाम को तो प्रिपरेशन करवाया ही जा रहा है, जो कि बोर्ड एग्जाम का तैयारी आपका पूरा लेक्चर से ही हो जाएगा। बाकी जो आपका एंट्रेंस एग्जाम है, जैसे कि CUET एग्जाम है, जेई है, NEET है, अगर ये सभी क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आपको डीपीपी को सॉल्व करते हुए जाना पड़ेगा। ठीक है, और आपको पता है कि अगर मेरा लेक्चर को फॉलो करते हैं तो आपको डीपीपी मतलब कोई भी क्वेश्चंस को बनाने में आपको कहीं भी थोड़ा सा भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। तो आप लोग को करना क्या है, जैसे आप हमारे लेक्चर्स को कंप्लीट करते हैं, क्या चीज़ करना है, सबसे पहले लेक्चर्स को कंप्लीट करना है। लेक्चर्स कंप्लीट करने के बाद आप सभी को डीपीपी दिया जाता है, तो ये डीपीपी का जो क्वेश्चंस होता है ना, उसको खुद से आपको अटेम्प्ट करने की प्रयास करना है। तो इसको जैसे ही आप खुद से अटेम्प्ट करेंगे, उसके बाद जो क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम हो गया है, जहाँ पे समझ नहीं आया या फिर आंसर आपका मैच नहीं कर रहा है, तो उसका तुरंत क्या कीजिएगा, सॉल्यूशन वीडियो देख लीजिएगा।
क्लियर है? क्या देखना है? सॉल्यूशन वीडियो। तो जैसे कि आज का जो सीरीज है, आज हम इसका सॉल्यूशन करवाने वाले हैं। तो यहाँ पे सॉल्यूशन को क्या करना है, देख करके समझ लेना है कि कौन सा क्वेश्चन में हमें कहाँ पे परेशानी हो रहा था। तो इसके माध्यम से हम लोग को क्या होगा, पूरा कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा, सारा न्यूमेरिकल भी बनना स्टार्ट हो जाएगा और इस प्रकार से हम लोग CUET एग्जाम को भी अच्छे से क्वालिफाई कर जाएंगे। अगर किसी बच्चों का यहाँ पे आ, सपना है कि नहीं हमें आगे चल करके बीटेक वगैरह करना है और वो हम लोग जेई क्वालिफाई करना है, तो वो सारे स्टूडेंट भी हमारे लेक्चर्स को लगातार फॉलो करते हुए रहिए, आप लोग को कहीं भी परेशानी नहीं होगा ये सारे एग्जाम में, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर भी इसी प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हालांकि जैसे चैप्टर खत्म होगा तो आप सभी को पीवाईक्यू करवाया जाएगा, तो वहाँ पर भी दिखा देंगे कि देखो किस तरह से क्वेश्चन हम लोग को पूछा जाता है, चाहे वो जेई का हो, चाहे वो NEET का हो, चाहे वो CUET का हो, चाहे आपका बोर्ड एग्जाम का हो। तो देखोगे कि सारे क्वेश्चन आपसे बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो घबराने की बात नहीं है, बस जैसे जैसे यहाँ पे सीरीज को लेकर के चला जा रहा है उसी प्रकार से आपको फॉलो करते हुए चलना है, ठीक है। और जो भी क्वेश्चंस वगैरह होता है उसको ईमानदारी पूर्वक बनाने की प्रयास कीजिए। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आप सभी का रिजल्ट बेहतर हो और आपका लाइफ सिक्योर हो आगे चल करके। और अगर हमारे साथ आप नहीं चलेंगे ईमानदारी पूर्वक तो फिर कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, ठीक है जी। तो कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि ट्वेल्थ पास आउट कर जाने से कुछ होने वाला नहीं है, आगे कुछ करना है भैया तो ये सारे एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई करना ही पड़ेगा, ठीक है। चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। हम लोग जो भी डीपीपी नंबर टू का था क्वेश्चंस उसको एक एक करके हम लोग सॉल्व करते हैं। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चंस क्या बोल रहा था, तो फॉर the reaction two A से हम लोग को बन रहा है बी प्लस थ्री सी, जहाँ पे हम लोग को इफ यहाँ पे दे रखा है, क्या चीज़ दे रखा है, तो हम लोग को यहाँ पे दे रखा है, ये क्या है, हम लोग को डिसअपीयरेंस है, ये हम लोग को क्या है, डिसअपीयरेंस ऑफ किसका, ए दिया हुआ है, is equals to K one और यहाँ पर क्या है कंसंट्रेशन ऑफ ए, उसका पावर हम लोग को टू दिया हुआ है, ठीक है। उसी प्रकार से हम लोग को अपीयरेंस हम लोग को दे दिया है बी का, और फिर हम लोग अपीयरेंस दे दिया है किसका, सी का। अब आगे हम लोग को बोला है कि the correct reaction between K one, K two and K three is. अब यहाँ पे देखो तीनों के बीच में हम लोग को क्या करना है, करेक्ट रिएक्शन, मतलब रिएक्शन नहीं, यहाँ पे रिलेशन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट रिलेशन बताना है कि जो के वन, के टू और के थ्री के बीच में जो रिलेशन है वो कैसा हम लोग को देखने को मिल रहा है। क्लियर है जी। तो अब यहाँ पर देखो एक एक करके हम लोग क्या करते हैं, सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। क्लियर है। तो अब हम लोग चलते हैं सबसे पहली बात केस नंबर वन में। तो केस नंबर वन में हम लोग को देखो दिया गया है माइनस डी, यहाँ पर है कंसंट्रेशन ऑफ ए और नीचे हम लोग को क्या है D T is equals to, यही हम लोग को क्या चीज दिया हुआ है, तो के वन दिया हुआ, फिर यहाँ पे कंसंट्रेशन ऑफ ए और इसका पावर कितना है दो दिया है। तो ये तो कंडीशन नंबर वन था। उसी प्रकार से कंडीशन नंबर टू में जो दिया है वो हम लोग को दिया है प्लस यहाँ पर डी कंसंट्रेशन ऑफ किसका बी और नीचे क्या चीज दिया हुआ है D T is equals to, यहाँ पर दिया हुआ है K two concentration of A ऊपर पावर में टू। उसी प्रकार से फिर दिया हुआ है plus D concentration of C नीचे दिया हुआ है D T is equals to ये हो जाएगा क्या चाहिए के थ्री, यहाँ पर हो जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ ए, इसका पावर कितना, ओ सॉरी टू है, कितना है टू। तो ये हम लोग को तीन रिलेशन दिया हुआ है और यहीं से हम लोग को क्या निकालना है, के वन, के टू और के थ्री के बीच में किस प्रकार का रिलेशन मिलेगा। क्लियर है जी। तो अब हम लोग को यहाँ पे देखना क्या है, तो देखना यही है कि कौन कौन सा हम लोग को कॉमन देखने को मिल रहा है। सबसे पहली बात देखो, ये सब रिलेशन हम लोग को तभी पता चल पाएगा जब हम लोग रेट ऑफ रिएक्शन को लिखेंगे। क्या चीज लिखेंगे, रेट ऑफ रिएक्शन। क्योंकि आप सभी को पता है कि इधर जो भी राइट साइड हम लोग को दिया हुआ है ये हम लोग को किसका दिया हुआ है, रेट ऑफ रिएक्शन दिया है। और रेट ऑफ रिएक्शन दिया है तो यहाँ पे जो हम लोग लेफ्ट साइड लिखा हुआ है वो लेफ्ट साइड हम लोग को रेट ऑफ रिएक्शन ना लिख करके क्या चीज़ दिया है, रेट ऑफ डिसअपियरेंस और रेट ऑफ अपीयरेंस दिया है। तो इसी के माध्यम से हम लोग को क्या करना है, रिलेशन बताना है। तो चूंकि हम लोग जानते हैं कहाँ से, तो रेट ऑफ रिएक्शन से, तो हम लोग अगर इसको लिखना चाहे कि आर बराबर, आर बराबर कितना हो जाएगा, तो minus D concentration of A और नीचे हो जाएगा हम लोग को डी टी, इसमें दो स्टिक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट है तो नीचे डिवाइड कितना से करेंगे, टू से, इज इक्वल्स टू यही हो जाता था पॉजिटिव, यहाँ पर हो जाएगा डी कंसंट्रेशन ऑफ बी और नीचे हो जाएगा डी टी, इसमें कोई भी संख्या नहीं है तो किसी से डिवाइड नहीं करेंगे। उसी तरह से हो जाएगा plus D concentration of C और नीचे क्या है डी टी, और नीचे हम लोग कितना से डिवाइड करेंगे, थ्री से। तो ये होता है यहाँ पे रिलेशन। तो जब हम लोग इस तरह से रिलेशन में डिवाइड करेंगे तभी हम लोग ये सब आपस में क्या हो सकते हैं, इक्वल हो सकते हैं। तो अब यहाँ पर समझते जाना कि जैसे हम लोग यहाँ पे चल रहे हैं, चलो इसमें एक और पेज हम यहाँ पे ले लेते हैं ताकि हम लोग अच्छा से समझ सकें। एक मिनट, क्लियर है जी। देखो अब हम लोग यहाँ पे देखो आर बराबर लिखेंगे तो ध्यान से समझते जाना, ठीक है। क्योंकि अभी हम लोग देखे क्या देखे तो रिलेशन अच्छा से हम लोग यहाँ पे देखने को मिला कि सर यहाँ पे देख रहे हैं कि माइनस डी और यहाँ पे कंसंट्रेशन ऑफ ए और नीचे क्या है डी टी, तो सिर्फ इतना का ही वैल्यू कितना दिया हुआ है, तो के वन और ए और उसके पावर में कितना है टू दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे देखो हम लोग को जो ये वाला जो रेट ऑफ रिएक्शंस लिखे हैं यहाँ से हम लोग को समझ में आया कि इतना बराबर कितना दिया हुआ है, तो K one into concentration of A और इसका पावर में कितना है टू दिया हुआ है। तो क्या उसमें हम लोग लिखेंगे क्या चीज, तो के वन इतना लिख करके और डिवाइड कितना कर देंगे हम लोग, टू से डिवाइड कर देंगे। तो क्या यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि आर बराबर जो होगा वो कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा सर के वन और यहाँ पर हो जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ ए इसका पावर टू और नीचे डिवाइड कितना से करेंगे, टू से करेंगे। क्या यही रिलेशन होगा? हाँ सर बिल्कुल होगा। इज इक्वल्स टू, उसी प्रकार से अभी यहाँ पर देखो कि फिर यहाँ पे जो डिस मतलब अपीयरेंस जो है हम लोग को बी का, सिर्फ उसी का वैल्यू इतना दिया हुआ है। और बी वाला में भी देखो रेट ऑफ रिएक्शन जब लिखते हैं तो वहां पर भी कोई भी स्टिक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड नहीं है, मतलब इतना के जगह में उतना पूरा पूरी बिठा देंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे क्या चाहिए, के टू कंसंट्रेशन ऑफ ए और इसका पावर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, इज इक्वल्स टू। उसी प्रकार से यहाँ पर देख लो सी वाला में, तो सी वाला में फिर यहाँ पे देखो रेट ऑफ अपीयरेंस हम लोग को दिया हुआ था जिसका वैल्यू इतना था। तो अभी हम लोग को रेट ऑफ रिएक्शंस लिखना है, तो रेट ऑफ रिएक्शंस के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा। तो लिख लो यहाँ पर, तो हम लोग को कितना हो जाएगा यहाँ पर K three concentration of A इसका पावर टू और नीचे कितना डिवाइड करोगे थ्री से। तो ये होता है आपस में रिलेशन। तो अब हम लोग को देखो यहाँ से क्या होगा, तो जैसे हम लोग मान लेंगे तो यहाँ पे जैसे x is equal to x is equal to x रह गया, यहाँ पे मान के चलो टू लिखा हुआ, यहाँ पर थ्री लिखा, तो यहाँ से कुछ भी करोगे तो जैसे ये लोग x x आपस में क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो उसी प्रकार से जब इक्वल में हम लोग देख रहे हैं सभी जगह क्या चीज़ दिख रहा है, ए स्क्वायर हम लोग को दिख रहा है कंसंट्रेशन में, तो वो तो सभी हम लोग को कॉमन दिख ही रहा है। तो सिर्फ हम लोग को फर्क क्या दिखा, तो हम लोग को फर्क दिखा सर के वन, के टू और के थ्री, और उस तरह से नीचे हम लोग को न्यूमेरिकल का वैल्यू है। क्लियर है। तो क्या हम लोग ऐसा यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि सर यहाँ पे रिलेशन जो मिला वो के वन अपॉन में टू मिला इज इक्वल्स टू यहाँ पर मिला हम लोग को K two is equals to K three और अपॉन में कितना मिला थ्री। तो यहाँ पर जो के वन, के टू और के थ्री के बीच में जो रिलेशन मिला वो हम लोग को यही देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि ऊपर देख रहे हैं कि ये वाला ये वाला इक्वल है, उसी तरह से ये भी इक्वल है। तो यहाँ से देखें के वन के मतलब कि K one K two K three अलग अलग है, इसलिए सभी में K one K two K three रह जाएगा। नीचे देखो टू वन थ्री था जो कि आपस में कैंसिल आउट नहीं होगा तो वो भी रह गया। लेकिन वही देख रहे हैं कंसंट्रेशन का वैल्यू यहाँ पर भी देख रहे हैं ए का स्क्वायर, यहाँ पर भी ए का स्क्वायर और यहाँ पर भी ए का स्क्वायर, तो उन लोग तो अपन में कैंसिल आउट हो ही जाएगा। तो हम लोग को जो रिलेशन मिल रहा है वो ये मिल रहा है K one by two, K two और के थ्री बाई थ्री। अब देखो यहाँ पे ऑप्शन क्या क्या मैच कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए में देख रहे हैं K one K two K three equal हो जाएगा पूरा पूरी नहीं होता है। उसी प्रकार से बी में देख रहे हैं तो टू के वन और यहाँ पर क्या है के टू और यहाँ पर थ्री के टू, जो कि ऐसा नहीं है, उसमें हम लोग को डिवाइड किया हुआ है और यहाँ पे क्या है इंटू किया हुआ है। उसी प्रकार से देख रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, तो यहाँ पे देखो फोर है, यहाँ पे वन है, थ्री, ऐसा तो रिलेशन कहीं है ही नहीं। लेकिन ऑप्शन नंबर डी में देख रहे हैं तो के वन में टू से डिवाइड है, के टू में कुछ नहीं और के थ्री में थ्री से डिवाइड है। तो हम लोग को जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा जी, डी। तो देखो ये थोड़ा सा देखने में लगा होगा आप लोग को मुश्किल सवाल, लेकिन है नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा अगर समझदारी रखोगे तो ऑटोमेटिक बन जाएगा। तो देखो यही तो होता है ना कि कंसेप्ट पढ़ लेने के बाद जब तक हम लोग न्यूमेरिकल को सॉल्व नहीं करेंगे, क्वेश्चन का अटेम्प्ट नहीं करेंगे कि इससे और भी किस तरह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तब तक आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो ही नहीं सकता है, ठीक है। इसलिए हम यहाँ पे लगातार डीपीपी आप सभी को देते आ रहे हैं ताकि और भी कंसेप्ट यहाँ पे क्लियर कर सको कि अगर इस प्रकार का भी क्वेश्चन आ जाए तो हम लोग से छूटेगा नहीं। और इस तरह का जो क्वेश्चन आता है वो कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछता है, जैसे जेई हो गया, NEET हो गया, CUET हो गया, तो उसमें ये सारा का क्वेश्चन हम लोग को पूछता है। बाकी जो आप लोग को नोट्स में जो बताया गया है डायरेक्टली, जो कि लेक्चर्स के दौरान बताया गया है, वो हम लोग को सिंपल सिंपल रहता है, जो हम लोग को बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड होता है। अच्छा, वैसा क्यों करवाया गया, उसी में डायरेक्टली टफेस्ट क्वेश्चन को क्यों नहीं बताया गया, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं ना जिनको सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ पास आउट करने से मतलब होता है। तो उन लोग को CUET पढ़ा करके या फिर जेई को पढ़ा करके, NEET का सिलेबस पढ़ा करके कोई फायदा होने वाला है नहीं। अगर उसी में सारा कुछ मिक्स कर देंगे तो वो बोरिंग वाला सब मतलब कि लेक्चर हो जाएगा। इसलिए जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं उन लोग के लिए अलग से डीपीपी यहाँ पे चला रहे हैं, ताकि वैसे स्टूडेंट जो तैयारी कर रहे हैं वो लोग करते रहेंगे। बाकी जिसका सिर्फ ट्वेल्थ से ही लेना देना है कि नहीं हमें सिर्फ पास करके छोड़ देना है, तो भैया क्या करो, लेक्चर्स को फॉलो करते जाओ, उतना ही काम चल जाएगा, क्योंकि कंसेप्ट सारा कुछ बताया गया है और उसी प्रकार से क्वेश्चन भी पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में, तो टेंशन नहीं लेना है, ठीक है जी। लेकिन प्रयास कीजिए पूरा ये सब भी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने का, तभी आगे जीवन में कुछ हो पाएगा। चलते हैं जी next question, the rate constant of nth order has unit. तो आप लोग को पता है कि जब भी हम लोग रेट कांस्टेंट का यूनिट निकालते हैं तो इसके लिए क्या बताए थे, तो यहाँ पर होता है सर मोल, मोल के पावर में क्या होता है तो वन माइनस एन होता है। उसी प्रकार से सर लीटर होता है, लीटर में होता है एन माइनस वन और यहाँ पर क्या हो जाता है पर सेकेंड। तो यही हो जाता है इसका जनरल फॉर्मूला। और अभी एनथ ऑर्डर का बोल रहा मतलब कि एन का वैल्यू कितना होगा, एन ए होगा, तो हम लोग को यही तो हो गया उसका फॉर्मूला। अब देख लो कहाँ दिख रहा है, शुरू में लीटर लिखा है, लीटर में वन माइनस एन नहीं, लीटर में क्या होता है एन माइनस वन होता है। यहाँ पे देखो बी में, तो यहाँ पे लिखा है वन माइनस एन, यहाँ पर वन माइनस एन, अरे दोनों में वन माइनस एन थोड़ी होता है, ये भी गलत हो गया। फिर नीचे देखो सी में, तो मोल में वन माइनस एन स्क्वायर लिखा है जो कि होगा नहीं। डी में देखो मोल के ऊपर वन माइनस एन, लीटर के ऊपर एन माइनस वन और पर सेकेंड, तो हम लोग को क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्लियर है जी। चलो चलते हैं नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट सवाल है कि which of the following statements is incorrect, कौन इनमें से इनकरेक्ट है हम लोग को स्टेटमेंट है। तो क्या बोला है, unit of rate of disappearance is इतना। तो आप लोग को पता है चाहे रेट ऑफ अपीयरेंस बोले, चाहे रेट ऑफ डिसअपियरेंस बोले, या फिर रेट ऑफ रिएक्शन बोले, अरे भैया ये तीनों का दे, देखोगे फॉर्मूला तो ऊपर क्या होता है, तो ऊपर होता है सर चेंज इन कंसंट्रेशन, जैसे यहाँ पे लिखता है ना चेंज इन कंसंट्रेशन, और नीचे क्या होता है चेंज इन टाइम होता है। तो ऊपर कंसंट्रेशन का देखता है तो क्या होता है तो मोलर हो जाएगा, और नीचे देखोगे समय तो क्या हो जाएगा सेकेंड, तो इसका देखोगे भी तो क्या हो जाता है मोल पर सेकेंड हो जाता है, अरे यही ना होता है। तो ये हो जाता है इसका यूनिट। तो यहाँ पे देखो क्या बोला है unit of rate of disappearance, तो यहाँ पे देखो मोलर पर सेकेंड, तो ये तो सही बात बोल रहा है। उसी प्रकार देखो unit of rate of reaction is, तो ये भी तो सही है, मोलर पर सेकेंड तो होता ही है। उसी तरह सिम देखो unit of rate constant K depends upon order. अब यहाँ पे देखो जो के का है वैल्यू वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, तो यहाँ पे देख रहे हैं ऑर्डर के ऊपर। हाँ बिल्कुल ये भी तो कहीं सही बोल रहा है, क्योंकि देखो यूनिट तो हम लोग को क्या होता है उसी पे तो डिपेंड करता है कि फर्स्ट ऑर्डर है कि सेकेंड ऑर्डर है कि जीरो ऑर्डर। उसी तरह डी में क्या बोला है कि unit of K for first order reaction is इतना। अब यहाँ पे देख लो कि फर्स्ट ऑर्डर चलोगे मतलब n बराबर अगर वन दे दिया है तो इस कंडीशन पे k का यूनिट क्या होगा, तो हम लोग जानते हैं कि ऊपर होता है क्या चाहिए मोल वन माइनस एन, उसी तरह से लीटर, लीटर में एन माइनस वन और क्या होता है पर सेकेंड।
तो एन बराबर कितना है वन, तो यहाँ पर देख लिए, तो यहाँ पे एन के जगह वन जैसे पुट करोगे तो सिर्फ और सिर्फ क्या बचेगा, पर सेकेंड, जो कि पर सेकेंड मिला नहीं, तो ये तो हम लोग को गलत ऑप्शन है। और हम लोग को बोला है क्वेश्चन में कि कौन इनमें से स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, मतलब कौन इनमें से गलत है, तो गलत कौन है हम लोग को, ऑप्शन नंबर डी, तो यही हो जाएगा उसका क्या चाहिए करेक्ट आंसर। तो इस प्रकार से हम लोग को सही जवाब चुनना है, ठीक है जी, बहुत ही ज़्यादा टफ था नहीं। चलते हैं नेक्स्ट सवाल, थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो the rate constant of a reaction depends on. अब यहाँ पे देखो ये चीज बाद में बताने वाले हैं, अभी थ्योरी तक बताया नहीं क्योंकि अभी हम लोग को बताना है factors affecting rate of reaction और रेट कांस्टेंट, तो वो सारा कुछ बता देंगे, आगे भी लिखा देंगे, ठीक है। अभी तक आप लोग को लिखवाए नहीं है, लेकिन टेंशन नहीं लीजिए। लेकिन आप याद रख लीजिए कि जो रेट कांस्टेंट होता है, जो के, ये के डिपेंड्स करता है किसके ऊपर, तो सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर के ऊपर। डिपेंड्स ऑन किसके ऊपर, तो ये सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर के ऊपर क्या करेगा, डिपेंड करेगा, कंसंट्रेशन वगैरह पे किसी पे डिपेंड नहीं करता। तो आप सभी को पता है कि रेट कांस्टेंट बोला मतलब के का बात किया और के किस पे ऊपर डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे। आप लोग को टेंशन नहीं लेना, इसके बारे में आगे भी चर्चा करेंगे, ठीक है जी। चलते हैं नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट सवाल देख लो, ये है हम लोग को है कि for a reaction the initial rate is given as, तो हम लोग को दे दिया है इनिशियल रेट क्लिक करके, by what factor the initial rate of reaction will increase if initial concentration of A is taken 1.5 times of and of B is tripled। कहने का मतलब है कि जो इनिशियल रेट था उसको मान लिया है R naught is equal to यहाँ पर K concentration of A naught यहाँ पर स्क्वायर, और उसी प्रकार से यहाँ पर क्या है बी नोट। बी नोट इसका कहने का मतलब क्या है, ये इनिशियल का बात कर रहा है, इसका भी पावर कितना है वन है। तो ये हम लोग को इनिशियल रेट था जिसको हम लोग are note माने हैं, ठीक है। तो इसमें बोल रहा है कि जो हम लोग को नया रेट बनेगा वो क्या हो जाएगा यदि हम लोग क्या कर देखते हैं, तो जो उसका इनिशियल जो कंसंट्रेशन है किसका, ए का, वो कितना ले लिया जाए, तो 1.5 टाइम्स ले लिया जाए, मतलब 1.5 गुना अगर ले लिया जाए, और जो बी है बी को कितना कर दिया जाए, तीन गुना कर दिया जाए, तब हम लोग को कहानी क्या होगा। जैसे कि यहाँ पे बोल रहा है कि यदि, देखते जाना, इफ क्या कर दिया जाए कि जो कंसंट्रेशन है ए नोट का, इसको क्या कर दिया जाए, तो 1.5 इंटू क्या कर दिया जाए, ए नोट कर दिया जाए तब, और उसी प्रकार से जो कंसंट्रेशन ऑफ बी है वो बी को क्या कर दिया जाए, तो ये तीन गुना कर दिया जाए कंसंट्रेशन ऑफ बी नोट का। तो ये कहानी यहाँ पर हम लोग को बताया जा रहा है, ठीक है, कि अगर इसका जो कंसंट्रेशन है, कंसंट्रेशन को ए का 1.5 गुना और बी का क्या कर दिया जाए, तीन गुना कर दिया जाए, तो जो नया रेट बनेगा, क्या चीज बनेगा, नया रेट, वो क्या होगा। तो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, नया रेट जैसे होगा, मान के चलो उसको आर वन मान लेते हैं, क्या चीज मान लेते हैं, आर वन. तो R one is equal to लिखोगे तो के हो जाएगा, कंसंट्रेशन ऑफ जो ए लिख रहे थे, ए की जगह अभी कितना लेना पड़ेगा, वन पॉइंट फाइव इंटू कितना, ए नोट। तो यहाँ पर लिखेंगे क्या चीज, तो वन पॉइंट फाइव और यहाँ पर क्या लिखोगे, ए नोट लिखोगे, क्लियर है जी। और इसी का पूरा पावर, क्योंकि पावर हम लोग को कितना दिख रहा था 2, तो अभी ओवरऑल पावर कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा। उसी प्रकार से जो कंसंट्रेशन ऑफ बी नोट था उसका कितना ले लिया गया 3 गुना, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे 3, और यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ बी हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका पावर अभी कितना लिखा हुआ था 1 था, अभी भी क्या हो जाएगा 1। अब इसको सॉल्व कर लो और देख लो कितना होता है सो। तो यहाँ पर देखो R one is equal to यहाँ हो जाएगा के, और आप लोग को पता है कि 15 15 है कितना होता है, तो आप लोग को होता है कि 225 होता है सर। तो जब एक पॉइंट वाला रहता है उसको दो बार गुना करते हैं तो वो दो डिजिट के बाद चल जाता है, मतलब कितना हो जाएगा 2.25 हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे कितना 2.25 हो जाएगा, कितना हो जाएगा 2.25, और ए नोट का अभी भी क्या रह जाएगा पावर 2 हो जाएगा। उसी तरह से 3 का पावर 1 तो कितना हो जाएगा 3 ही हो जाएगा, और यहाँ पर जो कंसंट्रेशन होगा बी नोट का वो हम लोग का इतना हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको सॉल्व करके पूरा निकाल लो। अरे बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? कैलकुलेशन बस आराम से करते जाओ, धीरे धीरे निकालते जाओ। जैसे देखो R one is equal to, इसको जितना भी न्यूमेरिकल वैल्यू है उसको पहले लिख लो, तो यहाँ हो जाएगा टू पॉइंट टू फाइव इंटू कितना थ्री इंटू यहाँ हो जाएगा के, फिर यहाँ हो जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ ए इसका पावर 2, फिर यहाँ से कंसंट्रेशन ऑफ बी इसका पावर 1। और आप लोग को पता है कि इतना जो वैल्यू है, ओहो जो इतना का वैल्यू है इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं are note बोल रहे थे। क्या यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कि R one is equal to two point two five into कितना थ्री, और यहाँ पे इंटू कितना हो जाएगा are note हो जाएगा। तो आप लोग को पता है कि इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो पाँच तिया पंद्रह, तीन तीन छः, और कितना हो जाएगा सात हो जाएगा, और तीन दूना छः हो जाएगा, तो सिक्स पॉइंट सेवन फाइव और यहाँ पे इंटू कितना हो जाएगा are note. तो इतना टाइम वो क्या हो जाएगा इंक्रीज देखने को मिल जाएगा। कितना जो नया रेट है वो पुराना वाला रेट से 6.75 टाइम्स क्या हो जाएगा इंक्रीज हम लोग को देखने को मिलेगा। तो वही हम लोग को बोल रहा था, तो ऑप्शन नंबर कहाँ दिख रहा है ऑप्शन नंबर सी, जो कि क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्लियर है जी। चलो चलते हैं नेक्स्ट सवाल। अब देखो जो स्टूडेंट्स लेक्चर्स को देख करके नहीं आया होगा तो उसको तो दिक्कत होगा, ठीक है डीपीपी में। तो पहले कोशिश करो पहले लेक्चर्स को देख लो, उसके बाद ही इसको अटेम्प्ट करने की प्रयास करना, नहीं तो सीधा ऊपर ऊपर उड़ जाएगा। अरे पता तो रहना चाहिए ना कि रेट लॉ होता क्या है, उसको एक्सप्रेस कैसे करते हैं, कंसंट्रेशन बढ़ाते हैं तो क्या होता है, नंबर ऑफ वॉल्यूम बढ़ाते हैं तब क्या होता है, ये सारा कुछ आप लोग को खेला चुके हैं पहले ही लेक्चर्स के दौरान ही। तो वो सब अगर पता रहेगा तभी तो इसको सॉल्व कर पाओगे, और मुंह उठा करके अगर आ गया होगा बिना देखे हुए तो नहीं समझ में आएगा, ठीक है जी। चलो फोर ए से ए और बी को जोड़ने से हम लोग को क्या बन रहा है सी बन रहा है। तो हम लोग को रेट यहाँ पे लिख करके दे दिया है और बोला है कि यदि initial concentration of A and B are increased by factors 4 and क्या चाहिए 2 रिस्पेक्टिवली। इसका कहने का मतलब है कि जैसे हम लोग को रेट तो लिख करके दे दिया है, जैसे मान के चलो उसको नया रेट को मान लेते हैं आर, तो R is equal to K यहाँ पर लिखा हुआ है ए, इसका पावर कितना वन बाई टू, उसी तरह से यहाँ पर लिखा हुआ है कंसंट्रेशन ऑफ बी, इसका पावर कितना 2। अब यहाँ से हम लोग को बोल क्या रहा है समझते जाना कि यदि जो इनिशियल हम लोग को कंसंट्रेशन है ए का, मतलब जो ए था, ए को क्या कर दिया जाए, चार गुना इसको क्या चीज कर दिया जाए, इंक्रीज कर दिया जाए, मतलब ये कितना हो जाएगा हम लोग को फोर ए हो जाएगा। मतलब कंसंट्रेशन जो ए था वो ए अब क्या हो जाएगा, फोर ए हो जाएगा। उसी प्रकार से जो कंसंट्रेशन बी था, बी को कितना इंक्रीज कर दिया जाता है, टू टाइम्स इंक्रीज कर दिया जा रहा है। तो ये बता रहा है कि इतना फैक्टर से उसको इंक्रीज करा दिया जाए, फैक्टर्स करने मतलब उसी का मल्टीप्लाई। तो अगर इस प्रकार से होगा तो बताओ जो आर वन होगा नया रेट वो क्या होगा। तब इसी के लिए हम लोग क्या करने जा रहे हैं, सॉल्व करने जा रहे हैं। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कि R one is equal to हो जाएगा के, अब कंसंट्रेशन ऑफ ए के जगह हम कितना बिठाएंगे, फोर ए लिखेंगे, यहाँ हो जाएगा फोर, यहाँ हो जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ ए। अब बताओ कि इसका पावर कितना था, इसका पावर था वन बाई टू, तो अभी भी हो जाएगा वन बाई टू। उसी प्रकार से बी का कंसंट्रेशन बी नहीं, अभी कितना हो जाएगा टू बी, तो यहाँ पर लिखेंगे टू कंसंट्रेशन ऑफ क्या चाहिए बी, और इसका पावर कितना हो जाएगा टू। अब इसको सॉल्व कर लो, तो यहाँ से लिखेंगे R one is equal to K, four का आधा करोगे मतलब उसका वन बाई हाफ लोगोगे उसका पावर, या फिर डायरेक्टली बोलो उसका अंडर रूट लगाओगे तो कितना हो जाएगा टू हो जाएगा। तो यहाँ से हो जाएगा टू, यहाँ हो जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ ए और यहाँ पर वन बाई टू। उसी तरह से टू का पावर टू ये कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा, और यहाँ पर लिखेंगे कंसंट्रेशन ऑफ बी इसका पावर टू। अब इसको सॉल्व कर लो, R one is equal to multiply कर दो, फोर इंटू टू कितना हो जाएगा एट हो जाएगा, इंटू यहाँ हो जाएगा K concentration of A one by two और यहाँ हो जाएगा क्या चाहिए कंसंट्रेशन ऑफ बी इसका पावर टू। और आप लोग को पता है कि इतना वैल्यू का, देखो कलर थोड़ा चेंज कर लेते हैं, देखो तो हम लोग को पता है कि इतना का जो वैल्यू है उसी को हम लोग क्या बोल रहे थे, इनिशियल रेट, जिसको आर से हम दिखाए हुए हैं। तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं कि जो आर वन बराबर होगा वो एट टाइम हो जाएगा किसका, इनिशियल रेट का। तो यहाँ से कितना टाइम वो इंक्रीज हो गया जी, आठ गुना वो क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। तो हम लोग को जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। चलते हैं अब नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट सवाल बोल रहा है कि रिएक्शन ए से बी जा रहा है, follow second order kinetics, doubling the concentration of A will increase the rate of formation of B by a factors of. अब यहाँ पे समझते जाओ, बोल रहा है कि जैसे हम लोग ए से बी जा रहा है, क्लियर है, तो इसके लिए जब रेट लिखेंगे तो रेट हम लोग को क्या हो जाएगा के, और कंसंट्रेशन ऑफ क्या हो जाएगा ए, और इसका पावर कितना हो जाएगा टू। क्यों? क्योंकि वो बोल दिया है कि ये जो रिएक्शन है वो फॉलो कर रहा है कौन सा order reaction, second order reaction. तो यहाँ पे रिएक्टेंट सिर्फ एक एक है तो उसी का ना पावर बोल रहा है, तो उसका पावर कितना हो गया टू। अब आगे बोल रहा है कि यदि हम लोग डबल कर देते हैं कंसंट्रेशन किसका, ए का, तो बताओ कि किस रेट से हम लोग को क्या होगा, बी का जो फॉर्मेशन होगा वो इंक्रीज देखने को मिलेगा। तो कुल मिलाकर के बता रहा है कि जो नया रेट होगा वो नया रेट कितना चेंज देखने को मिलेगा। तो हम लोग को यहाँ पे जो ऑप्शन है वो उसको हम लोग मैच करना है। तो अभी सबसे पहले क्वेश्चन समझ में आ गया कि यहाँ पे बोल रहा है कि यदि जो कंसंट्रेशन जो ए है वो ए ना होकर के इसको क्या कर दिया जा रहा है, डबल कर दिया जा रहा है। देखो साफ साफ बोला है कि डबलिंग द कंसंट्रेशन ऑफ किसका, ए का। तो यहाँ पे हम लोग को जो हो जाएगा वो कंसंट्रेशन क्या हो जाएगा, टू ए। तब उस समय जो नया रेट जो बनेगा वो हम लोग को क्या देखने को बनेगा। तो अब हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं, इजीली है। तो यहाँ पे देखेंगे कि R one is equal to हो जाएगा के, अब यहाँ पे ए का कंसंट्रेशन अभी कितना हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा सर टू ए, और इसका पावर देखो, इसका पावर हम लोग को टू था तो अभी भी कितना हो जाएगा टू। इसको सॉल्व कर लेते हैं तो R one is equal to K, two का पावर टू कितना हो जाएगा फोर, और यहाँ पे कंसंट्रेशन ऑफ ए इसका पावर टू। और आप लोग को पता है कि R one is equal to ऐसा लिख सकते हैं कि फोर, यहाँ पर लिखेंगे के कंसंट्रेशन ऑफ ए इसका पावर टू। और अभी अभी हम लोग देख चुके हैं कि उतना के बराबर कितना लिए हैं, तो इनिशियल रेट लिए हैं जिसको आर मान रहे थे। यहाँ पे लिख सकते हैं कि R one is equal to four और यहाँ पे आर हो जाएगा, मतलब कितना टाइम इंक्रीज देखने को मिलेगा, फोर टाइम। तो यहाँ पे देखो कहाँ पे दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी हो गया। क्लियर है जी, क्लियर है। चलो अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट सवाल यहाँ पे देखो, नेक्स्ट सवाल देखें तो the unit of rate constant बोल रहा है कि unit of rate constant of किसके लिए, zero order and first order chemical reaction are respectively. तो यहाँ पे देखो सबसे पहले किसका बात किया है, तो हम लोग बोला जीरो ऑर्डर, उसके बाद फर्स्ट ऑर्डर। तो यहाँ पे जो ऑप्शन में भी देखना है, सबसे पहले जीरो के लिए देखेंगे, उसके बाद किसके लिए, फर्स्ट के लिए। तो हम लोग यहाँ पे जीरो के लिए निकाल लेते हैं और किसके लिए निकाल लेते हैं, फर्स्ट के लिए। तो अब यहाँ पे देखो जीरो के लिए जाओगे तो, तो हम लोग जानते हैं सर कि जैसे हम लोग के का यूनिट जाते हैं तो हम लोग को हो जाता है क्या चाहिए, मोल, और इसी का पावर क्या होता है वन माइनस एन, उसी तरह से लीटर, इसका माइनस एन माइनस वन होता है, और यहाँ पर पर सेकेंड। इसका भी चलोगे तो के बराबर क्या हो जाता है, तो यहाँ पर हो जाएगा सर मोल वन माइनस एन, उसी तरह से लीटर एन माइनस वन, और यहाँ पे होता है पर सेकेंड। क्योंकि एन बराबर जीरो और उधर कितना है वन, तो उसको पुट कर लेते हैं, आराम से निकाल लेते हैं। तो के बराबर जब हम लोग जीरो निकालेंगे तो उसके लिए क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सर मोल खाली हो जाएगा, इस तरह से यहाँ पे हो जाएगा पर लीटर, और यहाँ से क्या हो जाएगा पर सेकेंड। और यहाँ पे अगर वन बिठा देंगे तो सिर्फ और सिर्फ कितना निकलेगा पर सेकेंड। तो हम लोग को सबसे पहले देखना है कि ऑप्शन में क्या क्या मैच करना चाहिए। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले जो होगा, क्योंकि जीरो ऑर्डर पूछा था और जीरो ऑर्डर पूछा है तो उसका यूनिट क्या होता है मोल पर लीटर पर सेकेंड। तो देखो कहाँ पे ऑप्शन में दिख रहा है, तो शुरू वाला हम देख रहे हैं ए में, तो यहाँ पे लिखा हुआ है मोल पर लीटर पर सेकेंड। हाँ तो ये हम लोग को हो सकता है। उसी तरह से देखे तो नीचे हम लोग को ऑप्शन नंबर सी में भी दिख रहा है मोल पर लीटर पर सेकेंड, लेकिन हम लोग को जो ऑप्शन नंबर बी है ये तो होगा नहीं और डी भी नहीं होगा। अब देखते हैं ए और सी में किसका कहानी। तो चलो जीरो वाला तो मैच कर दिया, उसी तरह से अब देखना है कि फर्स्ट ऑर्डर वाला मैच कर रहा है कि नहीं। तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए क्या होना चाहिए पर सेकेंड, जो कि ऑप्शन नंबर ए में तो इतना लंबा चौड़ा लिख दिया जो कि होगा नहीं, और वही ऑप्शन नंबर सी में देख रहे हैं सिर्फ क्या लिखा हुआ है पर सेकेंड। तो हम लोग को जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है जी। चलो वैसा क्वेश्चन हम लोग जब लेक्चर्स बना रहे थे उस समय भी आप सभी को बताया गया था रिलेट करके, ठीक है जी। अब यहाँ पे देखो the units of rate of reaction and rate constant are same for a. अब यहाँ पे देखो बोल रहा है कि जो यूनिट होगा रेट कांस्टेंट का और रेट ऑफ रिएक्शन का वो कब दोनों का कांस्टेंट मतलब कि सेम देखने को मिलेगा। कहने का मतलब जब हम लोग आर बराबर जाते हैं रेट ऑफ रिएक्शन तो इसका यूनिट हम लोग क्या लिखते हैं, तो इसका यूनिट लिखते हैं मोल पर लीटर और क्या लिखते हैं पर सेकेंड। तो इसी वाला जो वैल्यू होगा वो के का भी हम लोग को सेम होना चाहिए। ये कब पॉसिबल है, तो आप जा करके निकाल सकते हैं कि जैसे हम लोग चलते हैं किसके लिए, जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए। किसके लिए जाते हैं, जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए जब देखेंगे उसका यूनिट तो वो हम लोग को देखने को मिलेगा मोल पर लीटर पर सेकेंड। और विश्वास नहीं होता तो अभी अभी सॉल्व करके आए। देखो जब जीरो ऑर्डर के लिए जाते थे क्या आया था, मोल पर लीटर पर सेकंड। तो हम लोग को यहाँ पे बोल रहा है कि कौन सा ऑर्डर रिएक्शन में आर का वैल्यू और के का वैल्यू दोनों जो यूनिट होगा वो सेम होगा। तो हम लोग को किसके लिए होगा, जीरो ऑर्डर रिएक्शन। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए। क्लियर है? और नहीं होता है तो फॉर्मूला लिख लेना के वाला, उसमें जीरो बिठा के देखना, फर्स्ट भी बिठा देखना, सेकेंड भी बिठा के देखना, थर्ड वाला भी बिठा के देखना, दिख जाएगा वहां पे आंसर। क्लियर है जी? चलो नेक्स्ट सवाल है फॉर एन एलिमेंट्री रिएक्शन। देखो क्या बोल दिया है, एलिमेंट्री रिएक्शन, तो ये हम लोग को लिखा हुआ है। अब आगे बोल रहा है कि if the volume of vessel is quickly reduced to half, कि क्या किया जा रहा है, जो वॉल्यूम है वेसल का वो क्या कर दिया जा रहा है, तो आधा उसको रिड्यूस कर दिया गया है of its original volume, then rate of reaction will be क्या होगा। तो अब हम लोग को यहाँ पे देखो ध्यान से काम करना है। जैसे रेट लॉ हम लोग लिखेंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, के कंसंट्रेशन ऑफ ए और यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ बी। क्या इसका कहीं भी हम लोग को बता दिया कि ऑर्डर कितना कितना है? नहीं। तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? तो बिल्कुल लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि आप सभी को बताया गया था कि क्वेश्चन में कभी भी हमें एलिमेंट्री रिएक्शन या फिर वन स्टेप रिएक्शन या फिर सिंगल स्टेप रिएक्शन लिखा रहे तो वहाँ पे जब ऑर्डर लिखते हैं वो उसी का रिस्पेक्टिव स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट होता है। मतलब ए के रिस्पेक्ट में टू है तो इसका ऑर्डर हो जाएगा टू, बी के रिस्पेक्ट में कुछ नहीं मतलब वन हो जाएगा। तो ये हम लोग को रेट ऑफ रिएक्शन हो गया। अब यहाँ पे कंडीशन लगा दिया है कि अगर ये था हम लोग को इनिशियल रेट, तो अगर यदि हम लोग क्या कर दिया जाए, उसका जो वॉल्यूम है वो वॉल्यूम को क्या कर दिया जाए, आधा कर दिया जाए, तब बताओ उसका जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा वो उसमें किस तरह का चेंजेस देखने को मिलेगा। तो आप सभी को पता है कि जब वॉल्यूम को हम लोग आधा करते हैं तो कंसंट्रेशन जो होगा वो हम लोग को क्या हो जाता है, टू सी हो जाता है, मतलब दो गुना हो जाता है। अरे यही ना होता है। तो हम लोग यहाँ से समझ में आ गया कि अगर वॉल्यूम इस तरह से कर रहे हैं that means क्या हो जाएगा, जो कंसंट्रेशन होगा वो कंसंट्रेशन कितना हो जाएगा, टू सी हो जाएगा, मतलब दो गुना बढ़ जाता है। जितना टाइम इसको रिड्यूस करोगे उतना टाइम ये बढ़ेगा, और वॉल्यूम को जितना टाइम हम लोग को इंक्रीज करेंगे उतना टाइम क्या होता है, कंसंट्रेशन घटता है। ये सारा कुछ हम प्रवचन बहुत पहले दे चुके हैं लेक्चर में, ठीक है। तो यहाँ से समझ में आ गया जो कंसंट्रेशन होगा ए का और बी का, वॉल्यूम आधा रिड्यूस कर रहा है, इसका मतलब इसका कंसंट्रेशन भी क्या होगा, इंक्रीज कर जाएगा। तो यहाँ से हम लोग को समझ में आ गया कि जब ये जो कंसंट्रेशन है ए, ए अभी हम लोग को क्या हो जाएगा, कंसंट्रेशन दो गुना हो जाएगा, साथ ही साथ जो कंसंट्रेशन बी होगा वो बी भी हम लोग को क्या हो जाएगा, तो टू बी हो जाएगा। तो ये हम लोग को क्वेश्चन में अनुसार हम लोग चले तो ऐसा हम लोग को देखने को मिलेगा, और ऐसा देखने को मिलेगा तब सॉल्व कर लो। जैसे हम लोग जाएंगे नया रेट लिखने तो यहाँ पे लिखेंगे के, अब कंसंट्रेशन ऑफ ए की जगह हम कितना लिखना पड़ेगा, टू कंसंट्रेशन ऑफ ए लिखना पड़ेगा। अब इसका पावर देख लो तो पावर था टू, तो अभी भी कितना हो जाएगा टू। उसी प्रकार से बी, बी भी दो गुना हो गया मतलब टू, यहाँ पर हो जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ बी। अब बताओ इसका पावर कितना है वन, तो अभी भी हो जाएगा वन। सॉल्व कर लो, R one is equal to K, two का पावर टू कितना हो जाएगा फोर। अब यहाँ पे लिखेंगे कंसंट्रेशन ऑफ ए इसका पावर टू, फिर यहाँ से इंटू में टू का पावर वन तो कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, फिर यहाँ से कंसंट्रेशन ऑफ बी इसका पावर वन। सॉल्व कर लो, R one is equal to four into two कितना हो जाएगा एट, यहाँ लिख देंगे के कंसंट्रेशन ऑफ ए का पावर टू, यहाँ लिखेंगे बी इसका पावर वन। तो अभी अभी हम लोग देख चुके हैं कि इसके बराबर कितना लिखा हुआ है, तो इतना का ही बराबर हम लोग लिखे हैं आर, तो हम लोग बोल सकते हैं कि R one is equal to eight, यहाँ पे क्या हो जाएगा आर, मतलब कितना टाइम हम लोग को इंक्रीज देखने को मिलेगा, तो आठ गुना हम लोग को इंक्रीज देखने को मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर में ए में अनचेंज लिखा है, नहीं चेंज तो हो रहा है। फिर यहाँ पे देखो इंक्रीज फोर टाइम, तो फोर टाइम नहीं कितना हो रहा है इंक्रीज एट टाइम, तो हम लोग को क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है जी, बहुत ही बेहतरीन सवाल है, बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन होते हैं, इसी प्रकार का आपका बोर्ड एग्जाम में भी सवाल पूछा जाता है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल। फॉर the reaction three A से हम लोग को बन रहा है बी और प्लस में सी बन रहा है। अब यहाँ पे देखो के का वैल्यू हम लोग को दे दिया है, कितना दे दिया है ten into ten to the power minus fourteen litre per mole per minute दिया हुआ है। और यदि ए जो है कंसंट्रेशन वो इतना वैल्यू है, then the value of इतना का क्या होगा। अब यहाँ पे ध्यान से समझते जाना, हम लोग को जो वैल्यू दिया है वो के का वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है तो ten to the power minus fourteen दिया हुआ है, और इसका जो यूनिट दिया हुआ है वो क्या चीज़ दिया हुआ है, तो ये है हम लोग को पर मोल, और यहाँ पर हो जाएगा लीटर, और यहाँ पर क्या है पर मिनट लिखा हुआ है। देखो उसी को अच्छा से अरेंज कर लिए जैसे मोल वाला, क्योंकि हम लोग आदत है पहले मोल लिखने का, तो यहाँ पे पर मोल है इसका मतलब माइनस वन में होगा, तो उसी को आगे कर दिए, लीटर हम लोग को पॉजिटिव में है और पर मिनट तो हम लोग को होगा ही, तो इस प्रकार से, ठीक है। अब ऐसा इसलिए किए ताकि हम लोग को ऑर्डर ऑफ रिएक्शन यहाँ पे निकल सके। तो आप लोग को पता है कि ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कैसे निकलेगा, तो वहाँ पे जैसे रिलेट करने के लिए आप सभी को बताया गया था ना जी, तो यहाँ पे जैसे हम लोग चलेंगे, ध्यान से देखते जाना, चूंकि हम लोग जानते हैं कि के का जब यूनिट लिखते थे तो हम लोग को क्या लिखते हैं, तो यहाँ पे लिखते हैं सर मोल, यहाँ लिखते हैं हम लोग वन माइनस एन, उसी तरह से हम लोग क्या लिखते हैं लीटर, यहाँ लिखते हैं एन माइनस वन, और यहाँ पे लिखते हैं क्या चीज़ पर सेकेंड, या फिर यहाँ पे अगर मिनट दिया तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देते हैं अभी मिनट लिख देते हैं, ठीक है, पर मिनट। तो आप लोग को पता है कि अगर मोल वाला से मोल को रिलेट करेंगे तो हम लोग कैसे करेंगे, तो यहाँ पे देख लो कितना लिखा हुआ है, one minus N is equal to minus one. तो बताओ एन बराबर कितना हो जाएगा, तो हम लोग को पता चलेगा कि सर यहाँ पे टू देखने को मिल रहा है, कितना टू, मतलब सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन है। और अगर सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन है तो अगर हम लोग रेट लॉ के अनुसार चलेंगे तो क्या लिख सकते हैं, तो के यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ ए हो जाएगा। अब इसका पावर में कितना लिख दोगे, टू लिख दोगे, अरे यही ना लिखोगे। तो अभी देखो रेट लॉ हम लोग एक्सप्रेशन लिख लिए। चूंकि अब हम लोग को देखो क्वेश्चन में बहुत कुछ डाटा दे रखा है, क्या चीज़ दिया है कि कंसंट्रेशन ऑफ ए हम लोग को दे रखा है कितना, जीरो पॉइंट फाइव मोलर, और के का भी वैल्यू दिया हुआ है। तो क्या हम लोग आर का वैल्यू निकाल लेंगे? हाँ सर बिल्कुल निकाल लेंगे। तो अगर हम लोग यहाँ पे वैल्यू जैसे हम लोग को दे दिया है, किसका दे दिया है, अरे समझ रहे हो ना, यहाँ पे कंसंट्रेशन का वैल्यू दे दिया था, तो यहाँ पे निकाल लेते हैं ना कि R is equal to K का वैल्यू कितना हो जाएगा, ten to the power minus fourteen दिया हुआ है। उसी पर sir into concentration of A कितना दिया हुआ है, जीरो पॉइंट फाइव, और इसका पावर कितना हो जाएगा टू। इसको सॉल्व कर लो, तो यहाँ से जाओगे ना जीरो पॉइंट फाइव को जब स्क्वायर करोगे तो ये हो जाएगा हम लोग को जीरो पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, और इंटू कितना हो जाएगा दस के पावर माइनस फोर्टीन हो जाएगा। ये हो गया। और इसका यूनिट देखोगे रेट ऑफ रिएक्शन को जानबे करता है, क्या होता है जी, तो ये हो जाता है सर मोल पर लीटर और क्या हो जाता है पर सेकंड, ये तो यूनिट जानता ही है। अब देखो रेट ऑफ रिएक्शंस निकल गया, हम लोग को पूछा क्या, देन द वैल्यू ऑफ इतना का वैल्यू मतलब minus D concentration of A और नीचे डी टी, जो कि हम लोग को क्या है रेट ऑफ डिसअपियरेंस है। तो चूंकि हम लोग जानते हैं कि रेट ऑफ रिएक्शन बराबर क्या होता है, तो हम लोग जानते हैं सर आर बराबर जो होता है वो minus D concentration of A और नीचे लिखते हैं डी टी। जब रेट ऑफ रिएक्शन लिखते हैं तो नीचे जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट होता है उससे भी डिवाइड करते हैं, मतलब यहाँ पे थ्री लिखेंगे। और हम लोग को जो वैल्यू निकालना है वो सिर्फ और सिर्फ किसका वैल्यू निकालना है, तो वो सिर्फ और सिर्फ हम लोग को इतना का वैल्यू निकालना, मतलब डिसअपियरेंस का वैल्यू निकालने बोला है। तो इस सब वैल्यू का पुट कर दो, ऑटोमेटिक हम लोग को निकल जाएगा। निकाल लो, तो आर का वैल्यू कितना लिखा हुआ है zero point two five into ten to the power minus fourteen लिखा हुआ है, इज इक्वल्स टू यहाँ हो जाएगा minus D concentration of A और नीचे क्या हो जाएगा डी टी, और यहाँ पे कितना है थ्री, तो थ्री को हटाना पड़ेगा। जैसे थ्री को जाओगे तो उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, देखो क्या हो जाएगा minus D concentration of A और नीचे हो जाएगा D T is equals to, तो यहाँ हो जाएगा तुम्हारा क्या चाहिए जीरो पॉइंट टू फाइव। क्या सारा कुछ हम एक ही बार लिख दें मल्टीप्लाई करके, क्योंकि यहाँ पे जगह भी नहीं बचेगा। देखो तो हम लोग जानते हैं पच्चीस दिया कितना होता है पचहत्तर, तो यहाँ पर हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव और इंटू में ten to the power minus कितना हो जाएगा फोर्टीन, और इसका यूनिट भी क्या हो जाएगा वही चीज़ क्या हो जाएगा मोल पर लीटर और क्या चाहिए पर सेकेंड। क्लियर है जी। चलो अब देखो इतना का वैल्यू हम लोग को कहाँ दिखा है ऑप्शन में, तो ऑप्शन में देख रहे हैं कि ऑप्शन नंबर डी तो एकदम नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी में देख रहे हैं तो हम लोग को क्या मिल रहा है पच्चीस मिल रहा है, जो कि होगा नहीं। ऑप्शन नंबर बी, अच्छा बी भी दो जगह लिख दिया, तो इसमें भी देख रहे हैं क्या लिखा है थ्री, लेकिन अब यहाँ पे देखो सेवन फाइव तो हम लोग को कम से कम दिख तो रहा है ना। अब यहाँ पे देखो seven five zero point seven five लिखा हुआ है, यहाँ पे ten to the power minus fourteen कितना लिखा है ten to the power minus fourteen.
अच्छा देखो इसका क्वेश्चन में थोड़ा सा एरर है, एरर ये है कि यहाँ पे 14 नहीं लिखना चाह रहा होगा, यहाँ पे 4 लिखना चाह रहा होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो ऑप्शन में कहीं भी 14 वगैरह दिया हुआ नहीं है। अगर 14 लेकर के चलोगे तो नन ऑफ these आ जाएगा, लेकिन इसका टाइपिंग मिस्टेक है, इतना हम भी जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ten to the power minus fourteen ना होगा के टेन टू द पावर कितना होगा, 4 होगा। अगर इसी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलोगे ना तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलोगे तुम्हारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि नन ऑफ these, क्योंकि तुम्हारा मैच ही नहीं करेगा, कहाँ यहाँ पे 5 और कहाँ 14, तो यहाँ पे गलत हो जाएगा। लेकिन अगर वही चीज़ तुम ले करके चलोगे यहाँ पे ten to the power four, तो 4 के कंडीशन पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्लियर है। लेकिन वही कि 14 को क्या बनाना पड़ेगा, 4 बनाना पड़ेगा। तो जैसा चाहो तो तुम्हारे यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार अगर चलोगे क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग कि चलो क्वेश्चन में जो दिया था हम उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे, तो हम लोग को जो ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। लेकिन आप सभी को बता दिए कि यहाँ पे क्वेश्चंस में एरर दिया हुआ है, ठीक है जी। तो आप लोग को घबराने की जरूरत नहीं, लेकिन खैर कोई बात नहीं, हम लोग वहाँ पे एडिट करो चाहे वहाँ पे एडिट करो, तरीका तो सीख ही गया ना। तो इस कंडीशन में हम लोग नन ऑफ these मार देते हैं, ठीक है। क्यों उसको एडिट करने जाना, क्योंकि सभी जगह फिर चेंज करना पड़ेगा, तो आप वैसे भी करके बना सकते हैं। क्लियर है जी। चलो चलते हैं नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट सवाल है कि the rate of certain hypothetical reaction हम लोग को लिखा हुआ है जिससे प्रोडक्ट बन रहा है इज गिवन बाय, हम लोग को यहाँ पे रेट ऑफ रिएक्शन लिख करके दे चुका है सारा कुछ, ठीक है। द ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, तो हम लोग को पूछा क्या है कि ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होगा। अरे भैया तो रेट को तो यहाँ पे डिफाइन कर ही दिया है, अरे किया नहीं है, देखो तो, तो आर बराबर लिख दिया है कि के कंसंट्रेशन ऑफ ए इसका पावर लिखा है वन बाई टू, उसी तरह से बी इसका पावर हम लोग को कितना दिया हुआ है वन बाई थर्ड, फिर यहाँ पे देखो कंसंट्रेशन ऑफ सी इसका पावर दिया है वन बाई फोर। और हम लोग जानते हैं कि जब भी हम लोग ऑर्डर निकालेंगे तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन सभी का क्या होता है, पावर का सम होता है। तो हम लोग लिख देंगे कि one by two plus one by three plus one by four, LCM निकाल लो। तो एलसीएम जाओगे देखो दो तीन चार, जैसे जाओगे तो यहाँ पे दो से जाओगे तो यहाँ से वन हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ये कितना टू से, और यहाँ से मल्टीप्लाई करोगे तो फिर भी तुम्हारा क्या होगा ट्वेल्व होगा। तो यहाँ से हम लोग लिखते हैं सर यहाँ पे ट्वेल्व हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा सिक्स सर, यहाँ हो जाएगा फोर सर, यहाँ हो जाएगा थ्री सर। अब यहाँ से देखो सॉल्व करोगे तो, तो ऊपर छः चार दस और तीन कितना हो जाएगा तेरह और नीचे कितना हो जाएगा बारह। तो हम लोग को जो आंसर आया वो कितना आया थर्टीन बाई ट्वेल्व। तो हम लोग को ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा डी हो जाएगा। क्लियर है, इतना तो आता होगा, क्लियर है ना। चलो नेक्स्ट सवाल देखो, the rate law for the single step reaction. देखो क्या साफ साफ लिखा हुआ है सिंगल स्टेप रिएक्शन, तो इसके लिए रेट लॉ लिखना है। तो आप सभी को पता है कि जब भी सिंगल स्टेप बोले, वन स्टेप बोले या फिर एलिमेंट्री रिएक्शन बोले, तो उसके लिए जब भी रेट लॉ लिखेंगे, जैसे कि यहाँ पे इस रिएक्शन के लिए चलोगे के हो जाएगा, कंसंट्रेशन रिएक्टेंट कौन कौन है ए और बी है, तो यहाँ पे लिखेंगे concentration of A यहाँ पर लिखेंगे कंसंट्रेशन ऑफ बी। अब जब भी एलिमेंट्री रिएक्शन सिंगल स्टेप या फिर वन स्टेप बोल दिया तो उसका एलिमेंट्री रिएक्शन मतलब कि जो उसका स्टिक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट होता है वही रिस्पेक्टिव उसका क्या होता है ऑर्डर। तो ए के रिस्पेक्ट में कितना है टू, तो इसका ऑर्डर टू हो जाएगा, बी के रिस्पेक्ट में कुछ नहीं मतलब वन। अब बताओ इस प्रकार से कहाँ पे हम लोग को रेट एक्सप्रेस किया हुआ है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए में देख रहे हैं तो ये तो है नहीं, ए के भी हम लोग को वन ए दिखाया हुआ है, लेकिन बी में चल रहे हैं तो बी में हम लोग को ए का टू है और बी का वन है, तो हम लोग को क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्लियर है जी? अरे बात समझ में आ रहा है? चलो चलते हैं नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट सवाल हम लोग को क्या है कि for the reaction A plus B से बन रहा है प्रोडक्ट, इफ मतलब it is found that the order of A is कितना टू मिला और बी का कितना मिला हम लोग को three, in the rate expression when concentration of both is double the rate will increase to. कहने का मतलब है कि जो ये रिएक्शन दिया हुआ है उसमें अगर यदि ए का मतलब ए का जो रिस्पेक्ट में जो पावर है, जो ऑर्डर है वो कितना है टू है और बी का जो ऑर्डर है वो कितना है थ्री है, तो अगर यदि कंसंट्रेशन को डबल कर दिया जाए तो नया जो रेट बनेगा वो कितना टाइम इंक्रीज देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग आर लिख लेते हैं, तो आर बराबर क्या हो जाएगा के कंसंट्रेशन ऑफ ए, उसी तरह से कंसंट्रेशन ऑफ बी। ए के रिस्पेक्ट में कितना बोला था टू और बी के रिस्पेक्ट में कितना बोला था थ्री, तो ये हो गया नया रेट मतलब कि पुराना वाला रेट। अगर हम लोग कंसंट्रेशन को डबल कर देते हैं, यहाँ पे बोला ना कि इफ कंसंट्रेशन क्या चीज कर दिया जा रहा है डबल कर दिया जा रहा है, क्या चीज कर दिया जा रहा है डबल, तब अब हम लोग को क्या होगा नया रेट। तो नया रेट निकालने जा रहे हैं तो आराम से चलो निकाल लेते हैं कैलकुलेट करके, इसमें क्या बड़ी बात है। तो R one is equal to जाओगे तो के हो जाएगा। अब कंसंट्रेशन ए है तो यहाँ पे लिखना चाहो तो लिख सकते हो, जैसे कि ए है तो ए हम लोग को क्या हो जाएगा टू ए हो जाएगा। उसी प्रकार से जो बी है, बी अभी हम लोग को क्या हो जाएगा तो ये हम लोग को टू बी हो जाएगा। अब निकाल लो कि आर वन क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे ए के जगह हम कितना बिठाएंगे टू ए बिठाएंगे, कितना बिठाएंगे टू ए। अब बताओ कि ए के रिस्पेक्ट में कितना ऑर्डर था, तो टू था, तो अभी टू लिखेंगे। उसी तरह से बी का कंसंट्रेशन कितना हो गया है जी टू बी हो गया। अब इसके ऑर्डर हम लोग को कितना दिया था थ्री दिया होता, तो यहाँ पे थ्री लिख देंगे। अब सॉल्व कर लो, तो R one is equal to K, अब टू का पावर टू कितना हो जाएगा जी फोर हो जाएगा, कंसंट्रेशन ऑफ ए इसका पावर कितना हो जाएगा टू। उसी प्रकार से टू का क्यूब करोगे तो कितना हो जाता है एट, यहाँ पे हो जाएगा बी इसका पावर कितना थ्री। अब इसमें लिख लो तो R one is equal to four और एट को मल्टीप्लाई करोगे थर्टी टू होता है, फिर यहाँ हो जाएगा के, फिर यहाँ पे कंसंट्रेशन ऑफ ए का पावर टू, फिर यहाँ पे कंसंट्रेशन ऑफ बी का पावर थ्री। अब यहाँ से लिखना चाहो तो R one is equal to कितना लिखोगे थर्टी टू, और इतना का बराबर कितना होता है आर। तो कितना टाइम ये इंक्रीमेंट देखने को मिला हम लोग को थर्टी टू टाइम, कितना देखने को मिला थर्टी टू टाइम। कहाँ पे दिख रहा है हम लोग को ऑप्शन नंबर सी में। क्लियर है? चलो बेहतरीन सवाल है, बहुत ही इजी इजी है, ठीक है। चलते हैं इसमें।
For a reaction A से ए प्लस बी हम लोग को प्रोडक्ट बन रहा है, the rate of reaction was double. क्या चीज बोल रहा है, the rate of reaction was double when the concentration of A was double. The rate was again double when the concentration A and B were double. The order of reaction with respect to A and B are. अब देखो इसमें दो क्वेश्चन फंसा दिया है। सबसे पहले एक एक करके समझने की प्रयास करना, एक एक लाइन पढ़ते जाते हैं। जैसे रिएक्शन हम लोग को दे दिया है, बोला है कि the rate of reaction was double when the concentration of A was double. कहने का मतलब है कि जैसे हम लोग इनिशियल रेट लिख लेते हैं कि are is equal to लिखेंगे तो के हो जाएगा, यहाँ पर ए हो जाएगा और यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ बी। अभी ऑर्डर नहीं पता है तो यहाँ पे लिख लेते हैं एक्स और यहाँ पर कितना वाई। तो ये हम लोग को रेट है, ठीक है, रेट लॉ के अनुसार। तो अब यहाँ पे बोल रहा है कि यदि हम लोग को कंसर्न मतलब कि हम लोग का जो नया रेट हो रहा है वो हम लोग को डबल हो जा रहा है, ये हम लोग को कितना हो जा रहा है डबल। कब डबल हो जाता है? ये डबल तब होता है जब हम लोग उस रिएक्शन में क्या करते हैं, हम लोग कंसंट्रेशन जो है ए का, वो ए का सिर्फ हम लोग क्या करते हैं डबल कर देते हैं। कहने मतलब ये टू are तब होता है जब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कंसंट्रेशन जो है ए का वो हम लोग क्या कर देते हैं डबल कर देते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे क्या चीज, टू, ओहो, टू कंसंट्रेशन ऑफ ए, अगर इसको हम लोग डबल कर देते हैं ना एक्स, और यहाँ पर क्या हो जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ बी। तो बी में हम लोग को किसी तरह से कोई छेड़छाड़ नहीं किया गया। बोला है कि जब हम लोग कंसंट्रेशन ऑफ ए को डबल करते हैं तो उस स्थिति में रेट ऑफ रिएक्शन भी क्या हो जाता है डबल हो जाता है। तो यहाँ पे टू are हो जाएगा, कब, जब हम लोग इस प्रकार से कंसंट्रेशन ऑफ ए को क्या करते हैं दो गुना करते हैं। तो ये हम लोग हो गया इक्वेशन नंबर सेकेंड हो गया, क्लियर है। आगे देखो क्या बोला है, आगे बोला था कि the rate was again double, फिर बोल रहा है कि जो रेट है वो फिर से डबल हो जाता है जब कंसंट्रेशन ए और बी को क्या करता है डबल कर देता है। मतलब कि जब हम लोग कंसंट्रेशन ए और बी दोनों को अगर डबल करते हैं तब भी जो रेट ऑफ रिएक्शन होता है वो क्या हो जाता है डबल हो जाता है। मतलब एक जो नया रेट हम लोग को लिखने जा रहे हैं यहाँ पे लिखेंगे कि two R is equals to K, अगर कंसंट्रेशन ए का डबल करते हैं मतलब ये हो जाएगा टू ए, इसका पावर अभी कितना है जी तो एक्स है। उसी प्रकार से अगर कंसंट्रेशन बी का भी डबल कर देते हैं मतलब टू बी हो जाएगा और इसका पावर कितना है वाई। तो इस प्रकार से करते हैं तो उसमें जो नया रेट बनता है वो डबल हो जाता है, मतलब इक्वेशन नंबर कितना हो गया थर्ड। अब इन लोग के अनुसार ही बताना है कि अगर इस तरह का स्थिति हो रहा है कि जब हम लोग कंसंट्रेशन ए को सिर्फ बढ़ाते हैं दो गुना तब हम लोग को नया रेट जो होता है वो दो गुना हो जाता है, और जब हम लोग ए और बी दोनों का कंसंट्रेशन को डबल करते हैं तब भी हम लोग को रेट कितना होता है दो गुना। तो अगर इस तरह का कंडीशन अगर आ रहा है तो अब हमें बताना है कि वो जो रिएक्शन होगा उसका जो ऑर्डर होगा वो ऑर्डर क्या होने वाला है।
किसके किसके रिस्पेक्ट में, ए के रिस्पेक्ट में और बी के रिस्पेक्ट में। तो अब हम लोग को समझना है कि अगर हम लोग को नया रेट बन रहा है दो गुना, क्या चीज बन रहा है हम लोग को दो गुना, ये तभी पॉसिबल है कि जब यहाँ पे अगर कंसंट्रेशन जो ए है, क्या चाहिए कंसंट्रेशन ए, उसको डबल कर रहे हैं तो ये भी डबल हो रहा है, बी को हम लोग कोई भी छेड़छाड़ नहीं कर रहे हैं, तो ये डबल तभी होगा जब यहाँ पे पावर क्या हो जाए, वन हो जाए। तो अगर एक्स हम लोग को वन हो जाएगा तो दो का पावर वन करेंगे तो कितना हो जाएगा हम लोग को दो हो जाएगा, जो कि दो टाइम हम लोग को इंक्रीज हो जाएगा। लेकिन बी का भी तो कुछ पावर होगा, तो अगर यदि इसको हम लोग जीरो कर देते हैं, कैसे कर देते हैं जीरो, और अगर एक्स बराबर वन ले लेते हैं, और अगर इस तरह का कंडीशन को सॉल्व करोगे, देखो दो का पावर वन मतलब टू हो जाएगा, और बी का पावर में कुछ भी रहेगा तो भैया वो तो जीरो ही रहेगा, तो उसका कोई भी लेना देना होने वाला है नहीं। तो यहाँ से हम लोग देखें तो एक्स बराबर कितना आ गया, टू आ गया। वही हम लोग चलते हैं क्या चीज़ सेकेंड वाला कंडीशन पे, तो यहाँ पर देखो एक्स बराबर अगर अभी भी वन रखते हैं तो टू का पावर वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। और यहाँ पर देखो दो का पावर अगर वन भी रखते हैं ना तो ये भी दो हो जाता है, और दो दूना कितना हो जाएगा चार टाइम, जो कि चार टाइम नहीं इंक्रीज हो रहा है, कितना हो रहा है सिर्फ दो टाइम। तो ये दो टाइम तभी पॉसिबल है जब y बराबर कितना रखे जीरो। अब यहाँ पे देखो दो का पावर जीरो मतलब कितना होगा वन होगा, और यहाँ से टू का पावर वन कितना होगा टू। तो इस स्थिति से हम लोग को समझ में आया कि जो हम लोग को ए का रिस्पेक्ट में जो ऑर्डर होगा वो ऑर्डर हम लोग को क्या होगा, ये होगा हम लोग को सेकेंड ऑर्डर। और वही जब हम लोग बी के रिस्पेक्ट में चलेंगे तो ये कितना हो जाएगा हम लोग को जीरो ऑर्डर रिएक्शन होगा। तो जब ये दोनों कंडीशन को जब फॉलो करेगा तभी हम लोग को, जब हम लोग कंसंट्रेशन को एक बार ए का सिर्फ डबल करेंगे तब भी दो गुना बढ़ेगा, और ए और बी दोनों को डबल करेंगे तब भी हम लोग को रेट ऑफ रिएक्शन डबल ही बढ़ेगा। तो इसको सिर्फ समझने का खेल था कि कैसे हम लोग एक्स और वाई को कंपेयर कर सके। क्लियर है जी। चलो तो हम लोग को समझ में आ गया कि ए का कितना आ जाएगा सेकेंड ऑर्डर और बी का कितना आ जाएगा जीरो ऑर्डर। अब देखो हम लोग को बोला किसके किसके अनुसार था, पहले पूछा था ए का, उसके बाद किसका पूछा था बी का। तो पहले ए का आंसर दिया होगा तो ए कितना दो। तो अब देखो कहाँ ऑप्शन में दिख रहा है, तो बी में हम लोग को दिख रहा है ऑप्शन नंबर मतलब बी में कि ए का कितना है टू और बी का कितना है जीरो। तो हम लोग को ऑप्शन जो होगा वो कितना होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। ठीक है जी, ऐसा सवाल हम लोग को JAC BOARD में भी एक बार पूछा जा चुका है। ठीक है, चलो जी चलते हैं नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट सवाल देखोगे तो हम लोग को है if the rate of the reaction is equal to the rate of constant. बोल रहा है कि if the rate of reaction is equal to the rate constant the order of reaction is. तो यहाँ पे बोल रहा है कि अगर यदि जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो इक्वल हो जाता है रेट कांस्टेंट का, तो उस स्थिति में जो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होगा वो कितना होगा। तो आप लोग को पता है कि आर बराबर होता है हम लोग को के, और यहाँ पर होता है कंसंट्रेशन। मान के चलो हम कुछ भी ले लेते हैं, यहाँ पे देखो कंसंट्रेशन है, यहाँ पे मान के चलो इसका जो ऑर्डर है उसको हम लोग क्या मान रहे हैं, एन। तो हम लोग को बोल रहा है कि ये जो आर है और ये जो हम लोग को के है, कहने का मतलब इस इक्वेशन को जो रेट लॉ के जाओगे तो यहाँ पे आर बराबर के करना है, और ये आर बराबर के तभी हो सकता है जब यहाँ वाला जो भी कंसंट्रेशन का वैल्यू हो वो कितना हो जाए, वन हो जाए। और ये वन तभी पॉसिबल है जब हम लोग इसको लिखेंगे क्या चाहिए, तो आर बराबर यहाँ पर के और यहाँ पर कुछ भी कंसंट्रेशन रहेगा इसका पावर कितना लिखोगे, जीरो, क्योंकि जब जीरो हो जाएगा पावर में तो उस समय इन लोग का वैल्यू कितना हो जाएगा, वन, और वन हो जाएगा तो सिर्फ कितना बचेगा, के, और के किसके इक्वल हो जाएगा, रेट ऑफ रिएक्शन का। तो इस स्थिति में ही हम लोग देख रहे हैं संभव है कि जब हम लोग को जो ऑर्डर होगा, क्या चीज होगा, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होगा, क्या चीज हो जाएगा, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। अगर ये हम लोग को जीरो ऑर्डर रिएक्शन मिल गया तो उस स्थिति में के और किसका, आर का वैल्यू आपस में इक्वल होगा, तो हम लोग को जो ऑप्शन होगा वो हम लोग को क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। सिंपल है था, समझ में आ गया होगा। तो इतना ही था हम लोग को पूरा डीपीपी जो कि हम लोग यहाँ पे समाप्त कर चुके हैं, ठीक है जी। बाकी किसी को SOCIAL MEDIA से अकाउंट से अगर जुड़ना है तो वो यहाँ से फॉलो कर सकते हैं। तो आप लोग को जैसे पता चल गया कि हम लोग यहाँ पे दो क्वेश्चंस को सॉल्व किए हैं। एक हम लोग को था डीपीपी नंबर वन, जिसमें से हम लोग रेट ऑफ रिएक्शन से हम लोग देखे जो हम लोग को डिफरेंशियल फॉर्म में था। आज हम लोग कंप्लीट किए डीपीपी नंबर टू, जिसमें हम लोग पढ़े रेट लॉ एक्सप्रेशन का कहानी। एक और डीपीपी आप लोग को मिल जाएगा कल तक, जो कि रहेगा डीपीपी नंबर थ्री, जो रहेगा एक्सपेरिमेंटल मेथड के द्वारा हम लोग ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कैसे फाइंड आउट करते हैं। क्लियर है जी। तो इसी प्रकार से धीरे धीरे हम लोग को डीपीपी मिलते चले जाएगा, तो आप लोग को टेंशन नहीं लेना, जैसे जैसे हम करवाते जा रहे हैं वैसा ही फॉलो करते चले जाना है, तो आपका ट्वेल्थ बोर्ड का भी एक जरा सा प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि इसका भी प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन हम करवाने वाले हैं। साथ ही साथ अगर आप CUET एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं तो इसमें भी बेहतरीन रिजल्ट करेंगे। साथ ही साथ अगर आप जेई या फिर NEET का प्रिपरेशन कर रहे हैं, किसका किसका, जेई या फिर NEET का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो इसमें आप सभी को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है केमिस्ट्री में, क्योंकि यहाँ से भी आप सभी को देखा मतलब कि पीवाईक्यू जितना भी रहेगा वो सारा कुछ हम सॉल्व करवाने वाले हैं कि देखो जेई और NEET में किस तरह का सवाल पूछा गया है, ठीक है। तो आप जिस भी एग्जाम के लिए यहाँ पे हमसे जुड़े हुए हैं वो सभी में आपका हेल्प यहाँ पे होने वाला है, ठीक है जी। तो उम्मीद है कि आप सभी को बहुत ही मज़ा आ रहा होगा इस सीरीज में। तो अगर वीडियो पसंद आते हैं और हमारे वीडियो से अगर कुछ भी सीखने को मिलता है तो वीडियो को लाइक किया कीजिए और सब्सक्राइब जो नहीं किए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार से आपको आगे भी बेनिफिट मिलने वाला है इस चैनल से, ठीक है। बाकी अपने दोस्तों के साथ जरूर से जरूर साझा कीजिएगा कि उन्हें भी पता चल सके कि यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में आप सभी को प्रिपरेशन करवाया जा रहा है, ठीक है जी। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।